हमें ये प्रूव करना है, हम आर एच एस सॉल्व करते हैं, ये कुछ ऐसा है हमारा। अब हमें x को कुछ अज्यूम करना पड़ेगा यहाँ पे। अज्यूम करने के लिए हम देखते हैं हमें प्रूव क्या करना है। अब जो प्रूव करना है उसमें tan इनवर्स की टर्म है, तो हम यहाँ पे x को लेते हैं tan थीटा, लेकिन यहाँ रूट x है तो मैं रूट x को लेता हूँ tan थीटा, यानी x को लेता हूँ मैं tan स्क्वायर थीटा। हम यहाँ पे x को tan स्क्वायर थीटा लेते के प्रूव करते हैं इसे, ये कुछ ऐसे आ जाएगा हमारा। मैं यहाँ पे tan को कन्वर्ट करता हूँ साइन बाय कॉस में, इसको हम फर्दर सॉल्व करते हैं, ये कुछ ऐसे आ जाएगा। हमें पता है कि cos square theta plus sine square theta one होता है, तो ये वन आ गया। ऊपर cos square theta minus sine square theta होता है कॉस टू थीटा का फॉर्मूला, तो ये आ गया cos inverse cos two theta. Cos inverse और कॉस कैंसिल हो जाएगा, ये आएगा half into two theta, half और टू कैंसिल हो जाएगा, वैल्यू आएगी थीटा, तो मेरी वैल्यू थीटा आ गई। अब हम देखते हैं थीटा की क्या वैल्यू थी। हमने अज्यूम किया था कि x है tan स्क्वायर थीटा, अगर मैं रूट लूँ तो रूट x है tan थीटा, यानी tan को लेफ्ट साइड ले जाऊँ तो tan इनवर्स रूट x है थीटा। हम यहाँ पे tan इनवर्स रूट x को पुट करते हैं, ये ये कुछ ऐसे आ जाएगा, यानी हाफ ऑफ दिस की वैल्यू आ जाएगी tan इनवर्स रूट x। हमें यही प्रूव करना था, हेंस प्रूफ्ड।